हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत welcome है आपके अपने ही चैनल टारगेट फैंटेसी पर। इस बार में आप देख रहे हैं bukhatir T10 league का जो यहाँ पर 6 मैच खेला जाने वाला है, IGM versus AJH, Interglobe Marine versus Ajman Heroes के बीच जो मैच खेला जाने वाला है उसके match preview stats and analysis. तो यहाँ पर मैच की प्रीव्यू स्टार्ट करने से पहले आपको एक इंपॉर्टेंट बात बता दूँ कि गाइस, अगर आपको फाइनल स्मॉल लीग ग्रैंड लीग की टीम्स चाहिए तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना पड़ेगा। तो आप टेलीग्राम पर जाइए, जाकर टारगेट फैंटेसी लिख के सर्च कीजिए और हमारा जो ऑफिशियल चैनल है 1.7 के प्लस स्कोर वाला, वो चैनल आपको ज्वाइन बटन पर क्लिक करके ज्वाइन करना है। उसी के साथ अगर आपको डिस्क्रिप्शन सॉरी यहाँ पर लिंक चाहिए टेलीग्राम चैनल की, तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी, लिंक पर क्लिक करके आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हो। तो गाइस, देर किस बात की, अभी के अभी आप अपना टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। बात करें मैच की, आज रात को 11:30 बजे इंडियन टाइम के अनुसार ये मैच खेला जाने वाला है। शारजाह क्रिकेट स्टेडियम पर ये लीग के सारे मैचेस हो रहे हैं, तो ये मैच भी वहाँ पर ही होगा। वेदर बिल्कुल क्लियर रहने वाला है। पिच रिपोर्ट की बात करें, बैटिंग फ्रेंडली पिच रहेगा। एवरेज स्कोर 103 रहने वाले हैं। और लास्ट मैचेस की बात करें, देखिए IGM recently 5 match खेल के 4 जीते, AJH 4 match खेल के 1 जीते। तो रिसेंट रिकॉर्ड्स के बात करें तो IGM के बहुत ही अच्छे हैं, लेकिन AJH के रिसेंट रिकॉर्ड्स उतना अच्छा नहीं रहे। वेन रिकॉर्ड्स की बात करें, अभी तक 4 मैचेस खेले गए टोटल, जिनमें से एक मैच बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने जीते, 3 मैच बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने जीते। तो यहाँ पर आपको टॉस रिपोर्ट के बहुत ध्यान रखना पड़ेगा कि कौन सी टीम यहाँ पर टॉस जीत के बैटिंग या बॉलिंग क्या चूज़ कर रहा है, ये इसका मतलब इफेक्ट पड़ेगा आपकी टीम के ऊपर। और गाइस, आज की मैच प्रेडिक्शन के बारे में बात करें, IGM की विनिंग चांसेस 60% और AJH की विनिंग चांसेस 40%। तो आपको थोड़ा बहुत यहाँ पर IGM के फेवर में टीम बनाना चाहिए। तो गाइस, अब हम बात करेंगे दोनों टीम के probable playing XI with batting order के साथ। उसी के साथ आपको बताऊंगा कि यहाँ पर प्लेयर्स के रिसेंट परफॉर्मेंस कैसा है। वो ऑब्वियसली हो सकते हैं यहाँ पर T20 का रिकॉर्ड्स, क्योंकि देखिए डोमेस्टिक पर अभी T20 ही खेला गया है, T10 नहीं खेला गया है, तो यहाँ पर T20 के रिकॉर्ड्स ही आपको मिलेगी। IGM के बारे में बात करें, देखिए यासिर कलीम bukhatir T20 league में बहुत ही अच्छे परफॉर्मेंस किया था, आसिफ खान के साथ ओपनिंग करने वाले हैं। और देखिए 11, 40, 55, 57 और 18, 19, 11, 14, 164। तो आपके लिए बहुत ही अच्छे चॉइस रहने वाले ये दो प्लेयर्स, बहुत ही मतलब मस्ट पिक। उसी के साथ कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए भी अच्छी चॉइस। नंबर 3 पर आएंगे बसील हमीद, 33, 56, 29, 54, 3 रन। उसी के साथ बॉलिंग सेक्शन की बात करें, देखिए 0, 1, 2, 2, 0, मतलब 5 मैच पर बॉलिंग करे और 5 विकेट निकाला। तो आपके लिए एक बहुत ही बड़े ऑलराउंडर ऑप्शन मिल जाएगा जो कि है बसील हमीद। नंबर 4 पर आएंगे गोपाल कुमार गोपाल कृष्णन, 6 रन 2 रन। उसी के साथ रिसेंटली 5 मैच में 7 विकेट निकाल चुके हैं। और नंबर 5 की बात करें संदीप सिंह, ये मिलेगी आपको विकेट कीपरिंग सेक्शन में। उतना अच्छा चॉइस नहीं है क्योंकि देखिए उतना कॉन्सिस्टेंट परफॉर्मर नहीं है। 0, 6, 32, 0, 41, 5 मैच में 2 मैच पर अच्छे किया, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि प्लेयर्स उतना कॉन्सिस्टेंट है। 0 पर भी आउट हुए, 6 पर भी आउट हुए।
नंबर 6 पर आएंगे लुकमान हजरत। तो मेरे हिसाब से इसको यहाँ पर या तो बासिल हमीद की जगह या फिर संदीप सिंह की जगह आना चाहिए। प्लेयर बहुत अच्छे हैं, लास्ट जो लीग्स खेला बहुत ही अच्छे परफॉर्मेंस किया था। 1 2 49 4। बॉलिंग की बात करें 2 1 0। तो ये ऐसे टाइप का ऑलराउंडर है कि अगर बैटिंग से आपको परफॉर्मेंस नहीं दिए तो बॉलिंग करके जरूर आपको कंट्रीब्यूट कर जाएंगे, आपको मतलब खुद की टीम को। देखिए आसिफ मुमताज जो है अपने टीम के लिए कैप्टनसी करेंगे, एक प्रॉपर बॉलर है। 0 1 1 4 0, मतलब रिसेंट 5 मैचों में 6 विकेट निकाल चुके हैं। शाहनवाज खान 32 7 और 5 मैच खेल के यहाँ पर 6 विकेट निकाला, तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया चॉइस ये रहने वाले हैं। और नंबर 9 पर आएंगे, यहाँ पर देखिए अतुल्ला 1 1 0 2 0, 5 मैच में 4 विकेट निकाला। जुनैद सिद्दीकी रिसेंटली 5 मैच में यहाँ पर देखिए 7 विकेट निकाला, तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया चॉइस रहने वाला है ये भी, क्योंकि देखिए कॉन्सिस्टेंट तरीके से इन्होंने विकेट निकाल रहा है हर एक मैच में। उसके साथ मोहम्मद जाहिद और मोहम्मद तैमूर, इन दोनों में से कोई एक खेलने वाला है। जाहिद के बारे में बात करें, रिसेंट जो खेला था bukhatir T20 league पर, वहाँ पर बहुत ही अच्छे परफॉर्मेंस किया था। उसकी बात करें तो लास्ट 5 जो bukhatir T20 का मैच खेला था वहाँ पर 3 1 2 0 3, मतलब 9 विकेट निकाल लिया 5 मैच खेल के। तो आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया चॉइस ये रहने वाला है। अगर तैमूर और जाहिद एक साथ खेले तो ये दो भी आपके लिए अच्छे चॉइस हो सकते हैं। और तैमूर की बात करें, 5 मैच खेल के इन्होंने भी 4 विकेट निकाला, उतना बुरा नहीं है, तो अच्छे कर सकते हैं इस मैच में भी। तो गाइस देख लीजिए कौन कौन से प्लेयर आपके लिए IGM की तरफ से मस्ट पिक रहने वाले इस वाले मैच पर। यासिर कालिम, आसिफ खान, बासिल हमीद, उसी के साथ रहने वाले हैं संदीप सिंह, लुकमान हजरत और आसिफ मुमताज, शाहनवाज खान। तो ये 7 प्लेयर्स बहुत ही अच्छे पिक रहने वाले हैं। और उसी के साथ एक डिफरेंशियल आपके लिए रहने वाले हैं मोहम्मद जाहिद। तैमूर अगर खेले तो आप इनको ग्रैंड लीग पर जरूर ट्राई कीजिए, आपके लिए स्मॉल लीग पर उतना सेफ ऑप्शन नहीं है। और अताउल्लाह और जुनैद सिद्दीकी, इनको भी आप ग्रैंड लीग पर ट्राई कर सकते हो। तो गाइस अभी हम दूसरे टीम के बारे में बात करेंगे जो कि है AJH, उनके प्रोबेबल प्लेइंग XI, उसके साथ batting order, expected batting order क्या रहने वाले वो भी देखेंगे। साथ में प्लेयर्स की जो रिसेंट परफॉर्मेंस है ये ऑब्वियसली T20 का रिकॉर्ड ही होंगे, क्योंकि देखिए अभी तक रिसेंट में उतना ज़्यादा T20 matches नहीं हुए हैं ये टीम्स के बीच में, तो इसलिए आपको T20 की डोमेस्टिक का स्टैट्स ही मिलेगी। तो सबसे पहले बात करें मोहम्मद अजमल ओपनिंग कर सकता है अदनान उल मुल्क नवाब के साथ। अब जब अजमल के बारे में बात करें 12 7 1 6, बैटिंग में उतना अच्छे स्कोर नहीं किया, लेकिन बॉलिंग करके लगभग एक अच्छे परफॉर्मेंस किया हर एक मैच में। 1 3 0 1 1, मतलब 1 प्लस विकेट लेने की इनकी एवरेज बनते हैं, तो आपके लिए ये भी इस मैच पर अच्छे परफॉर्मेंस कर सकते हैं, विकेट्स ले सकते हैं। और अदनान उल की बात करें 49 1 0 4 8, पहले मैच में अच्छे इनिंग्स खेला था, लेकिन उसके बाद लगातार 4 इनिंग्स में फ्लॉप। तो रिसेंट फॉर्म के हिसाब से अगर आप प्लेयर्स चूज कर रहे हो तो आप इसको मत लीजिए, आपके लिए उतना अच्छा ऑप्शन नहीं रहने वाला है।
वन डाउन आएगा यहाँ पर देखिए सागर कल्याण जो है 13 37 2 31 4 विकेट निकाला, तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया चॉइस। उसके साथ CVC के ऑप्शन भी अच्छे ऑप्शन बन सकते हैं। सेरिडन हेडफील्ड 28 11 13 4 1 विकेट निकाले। 5 नंबर पर आएंगे एक बहुत ही बढ़िया तरीके से ऑलराउंडर सुल्तान अहमद 0 30 1 2 और 5 मैच खेल के 4 विकेट निकाला, तो ये भी आपके लिए बहुत ही बढ़िया चॉइस इस मैच पर बन सकते हैं। और नंबर 6 पर देखिए यहाँ पर या तो एक विकेट कीपर में जो ऑप्शन पर है, लेकिन एक बहुत ही अच्छे तरीके से ऑलराउंडर है, और फैजन शेख, इन दोनों में से कोई एक खेलने वाले हैं और राहुल चोपड़ा, इन दोनों में से कोई एक खेलने वाले हैं। तो फैजन शेख के बारे में बात करें 0 9 1 54 36, मतलब लास्ट जो 5 मैच खेले उनमें से पहला 3 मैच में फ्लॉप गए, लेकिन लास्ट जो 2 मैच खेले उस मैच में लगभग 30 प्लस एवरेज लेके खेल रहे थे। और राहुल चोपड़ा के बारे में बात करें, देखिए यहाँ पर 5 मैच खेले, लेकिन 5 में से 4 मैच में ही बहुत ही अच्छी इनिंग्स खेली, 39 66 47 49 और 3। 5 मैच में 4 मैच वो जहाँ पर अच्छे खेले और 4 मैच में ही बहुत ही अच्छे स्कोर बनाया और 2 मैच पर 0 और 1 विकेट निकाला। अदनान खान ये भी आपको मिलेगी विकेट कीपरिंग सेक्शन पर 45 7 0 21 52, तो ठीक ठाक है थोड़ा सा। और नंबर 8 की बात करें फैजल बेग या फिर नासिर अजीज, इन दोनों में से कोई एक खेलने वाला है इस मैच पर। फैजल बेग और नासिर अजीज इन दोनों में से कोई एक खेलने वाला है। तो फैजल बेग के बारे में बात करें, प्रॉपर एक बॉलिंग ऑलराउंडर है। देखिए बॉलिंग करने के साथ साथ थोड़ा बहुत बैटिंग करना भी जानते हैं, जिसका यहाँ पर आप प्रूफ देख सकते हो कि 44 30 और 0 3 19, मतलब अगर हिटिंग करके थोड़ा सा अच्छा लग जाए तो यहाँ पर अच्छे स्कोर भी बना सकते हैं। जैसे कि आपने देखा है T20 मैचों में 44 और 30 रन बनाना उतना आसान नहीं बात है, मतलब आसान बात नहीं है एक बॉलिंग के लिए। तो जैसे इन्होंने किया और 4 मैच खेल के 1 विकेट निकाला। तो रिसेंट फॉर्म बॉलिंग में उतना अच्छा नहीं है, लेकिन बैटिंग करके भी रन बनाया। नासिर अजीज के बारे में बात करें 8 4 8 3 बैटिंग में फ्लॉप गए और बॉलिंग करके 4 मैच पर 3 विकेट निकाला, तो इनका भी उतना खास रिकॉर्ड्स नहीं रहे। वजाहत रसूल 1 38 4 45, उसके साथ 4 मैच में 6 विकेट निकाला, तो आपके लिए बहुत ही बड़े चॉइस ये भी रहने वाला है। संचित शर्मा 15 5 29 25 0, उसके साथ 4 मैच खेल के 5 मैच खेल के 7 विकेट निकाला, एक मैच पर 4 और एक मैच पर 3 और बाकी 3 मैच में विकेट लेस। तो संचित शर्मा जो है आपके लिए बॉलिंग ऑप्शन पर अच्छे पिक्स बन सकते हैं। और नंबर 11 की बात करें नव प्रवेजा, अंकुर संगवान, इन दोनों में से कोई एक प्लेयर खेलने वाले। देखिए नव प्रवेजा के बारे में बात करें, इनकी रिसेंट रिकॉर्ड जो है 5 मैच खेला, वहाँ पर 3 1 0 1 0 5 विकेट निकाला। और अंकुर संगवान की बात करें 5 मैच खेला, वहाँ पर 1 0 0 1 0 2 विकेट निकाला। तो ये दो में से अगर जो भी खेलेगा आप इनको रख सकते हो। स्पेशली यहाँ पर अगर नव प्रवेजा खेले तो ये आपके लिए अच्छे हो सकते हैं, क्योंकि देखिए रिसेंट में जो बुखाती T20 league खेल के आ रहा है, इनके प्लस रिसेंट एक्सपीरियंस भी रहेगा और साथ में यहाँ पर रिसेंट फॉर्म अच्छा भी है, तो इसलिए ये प्लेयर्स आपके लिए आपके स्मॉल लीग टीम पर मस्ट पिक रहना चाहिए मेरे हिसाब से। तो बस अभी एक बार देख लीजिए कौन कौन से प्लेयर आपके लिए स्मॉल लीग पर मस्ट पिक रहने वाला है AJH की टीम पर।
अदनान उल मुल्क नवाब, मोहम्मद अजमल, क्योंकि देखिए बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग कर रहा है, हालांकि बैटिंग पर अच्छे फॉर्म पर नहीं है, फिर भी हमारी टीम पर रहने वाला है। सगर कल्याण, सुल्तान अहमद, अदनान खान, फैजल बेग, ये गए, ये हो गई 6। उसके साथ यहाँ पर रहने वाले हैं संचित शर्मा और या फिर नब प्रवेजा या फिर रजा रसूल। देखिए हमने आपको बातों बातों में 9 प्लेयर्स के नाम बता दिया, लेकिन 9 को तो आप ले नहीं सकते, आप इनमें से किसी 6 या 7 को चॉइस कर लीजिए आपके टीम के लिए। तो गाइस अभी बात करें स्मॉल लीग की कैप्टन वाइस कैप्टन चॉइस की, आसिफ खान, बसील हमीद, सिफी रिजवान, यासिर कालिम, ये 4 प्लेयर्स को आप आपके स्मॉल लीग की टीम पर जरूर सीबीसी बनाइए, आपके लिए बहुत ही अच्छे पिक्स रहने वाले हैं। और ग्रैंड लीग चॉइसेस की बात कर लेते हैं एक बार, संदीप सिंह, मोहम्मद जाहिद, आसिफ मुमताज, जुनैद सिद्दीकी, नब प्रभेजा, तो ये 5 प्लेयर्स आपके लिए ग्रैंड लीग पर बहुत ही बढ़िया रिस्की सीबीसी के चॉइस रहने वाले हैं। लेकिन प्लेयर्स सेफ है, आप इनमें से 2 से 3 को हर एक ग्रैंड लीग की टीम पर रोटेशन करके रख सकते हो या फिर सीबीसी के चॉइस पर रख सकते हो, 2 प्लेयर्स को लेके अलग अलग कॉम्बिनेशन बना सकते हो। तो गाइस ये रहेगा आपके लिए स्टैट्स और एनालिसिस के बाद अभी चलते हैं ड्रीम लीग की तरफ, वहाँ पर हम एक स्मॉल लीग का डेमो टीम बनाएंगे, लेकिन फाइनल टीम आपको मिलेगी टॉस के बाद, लाइनअप के बाद हमारे टेलीग्राम चैनल पर लिंक मिल जाएगी आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में। तो देर किस बात की, अभी कभी आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर टॉस के बाद आपको फाइनल स्मॉल लीग टीम के साथ साथ 4 से लेकर 6 तक ग्रैंड लीग की टीम से मिल जाएगी, जहाँ से सजेशन लेकर आप खुद की अच्छे अच्छे कॉम्बिनेशन बना सकते हो। तो बस देर किस बात की, अभी कभी हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। अभी चलते हैं डेमो टीम बनाने। तो गाइस देखिए विकेट कीपरिंग सेक्शन पर आपके लिए वाई कलीम मास्ट पिक, उसी के साथ हमारे टीम का कैप्टन या वाइस कैप्टन के जगह पर लेने वाले हैं। तो यहाँ पर वाई कलीम हमारे लिए स्मॉल लीग पर मास्ट पिक रहने वाले हैं। आप चाहते हैं यहाँ पर एस सिंह के साथ भी ट्राई कर सकते हो, लेकिन ग्रैंड लीग पर अच्छा होगा। बैटिंग सेक्शन की बात करें, सी रिजवान, एफ शेख, उसके साथ आसिफ खान, ये 3 पे रहने वाले हैं। अगर we Sukumaran या फिर ए उल मुल्क, एच खान कोई भी खेले आपके लिए ग्रैंड लीग पर अच्छे पिक्स बन सकते हैं। ऑलराउंडर्स की बात करें, N Aziz, V Hameed, T Riyasat और इसके साथ रहने वाले हजरत लुकमान, ये 4 प्लेयर्स हमारे टीम पर रहने वाले हैं। तो गाइस देखो हम आपको हर विंडो में ही ये सजेस्ट करते हैं कि आप T10 में ज़्यादा से ज़्यादा ऑलराउंडर्स को लेकर टीम बनाना, क्योंकि देखिए ऑलराउंडर्स के पास एबिलिटी रहता है कि वो दोनों साइड से पॉइंट्स देकर आपको विनिंग करवाए। लेकिन अगर आप बैटिंग को ले रहे हो, बॉलिंग को ले रहे हो, तो वहाँ पर क्या होगा, बैटिंग सिर्फ बैट्स मतलब बैटिंग करके ही पॉइंट्स देगा और बॉलर सिर्फ बॉलिंग करके ही पॉइंट्स देगा। तो लेकिन ऑलराउंडर्स आपको दोनों तरीके से पॉइंट्स देकर जा सकते हैं। और ये भी हो सकता है कि वो बैटिंग पर फ्लॉप हो गए, कोई बात नहीं, बॉलिंग से आपको कंट्रीब्यूट करके देंगे, बॉलिंग में फ्लॉप हो गए तो आपको बैटिंग से कंट्रीब्यूट करके दे सकते हैं। तो ऐसे चांसेस बनते हैं। अभी बॉलिंग ऑप्शन की बात करेंगे, एस शर्मा, ए मुमताज और नब प्रवेजा, ये हमारे टीम रहने वाले हैं। यहाँ पर हमारे टीम का जो कैप्टन है वो वाईजीआर याजिर कालिम, उसके साथ से वाइस कैप्टन रहने वाले हैं आसिफ खान। सेव करके आपको प्रीव्यू दिखाऊंगा, प्रीव्यू थोड़ा सा ग्रैंड लीग के बारे में डिस्कस कर देंगे। तो देखिए याजिर कालिम रहने वाले विकेट कीपिंग सेक्शन पर, Asif Khan, C Rizwan, F Sheikh और N Aziz, B Hamid, H Luqman, T Riyasat, 4 players आने वाले हैं ऑलराउंडर सेक्शन पर। आप यहाँ से एक IGM की तरफ से प्लेयर्स को हटाकर AJH के प्लेयर्स को भी ले सकते हो, वो आपके ऊपर है। एस शर्मा, ए मुमताज, न प्रभजा, ये 3 प्लेयर्स आने वाले हैं बॉलिंग सेक्शन पर। और हमारी टीम का सेफ कैप्टन है याजिर कालिम, सेफ वाइस कैप्टन रहने वाले आसिफ खान। देखिए याजिर कालिम अभी के लिए सेफ कैप्टन नहीं है क्योंकि इनकी सिर्फ 6% कैप्टन की सिलेक्शन है। फिर भी हमने किया क्योंकि देखिए मेरे मतलब इस प्लेयर्स के ऊपर ट्रस्ट है, ये अच्छे कर सकते हैं, तो ये हमारी टीम पर कैप्टन रहने वाला है। और आप चाहते हैं यहाँ पर B Hamid, N Aziz, F Sheikh, Hazrat Luqman, S Sharma, इन 5 प्लेयर के साथ ग्रैंड लीग पर CVC के चॉइस पर जा सकते हो। आपके लिए रिस्की होगा लेकिन अच्छा भी होगा। तो गाइस ये रहेगा आपके लिए स्मॉल लीग का डेमो टीम। फाइनल टीम मिलेगी आपको टॉस के बाद, लाइन आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर लिंक मिलेगी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर, तो आप जाइए डिस्क्रिप्शन में दिया गया लिंक में क्लिक करके अभी के अभी हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। और वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा देना ताकि आने वाले सारे वीडियोस आप तक पहले मिल जाए। और एक अच्छा सा टीम बनाइए, अच्छा सा विनिंग कीजिए। Thank you so much, all the best, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।